इस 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 अपडेट को हम लगातार अपनी स्क्रीन पर भी डालेंगे कि पीटीआई की अब विकेटें टूट रही हैं कहीं ना कहीं पंजाब प्रांत में भी, इसका क्या असर होगा नेशनल असेंबली में वो सामने आ जाएगा आपसे बस एक घंटे बाद ही। मेजर जनरल बिशंबर दयाल मेरे साथ हैं, क्योंकि हमने यहाँ बीच में आर्मी का भी जिक्र किया। आज ना सिर्फ सियासतदानों की नजरें हैं जनरल दयाल इन डेवलपमेंट्स पर, लेकिन आर्मी भी नजरें गड़ा के बैठी होगी। जो हमने ट्रांजिशन ऑफ पावर का इतिहास देखा है पाकिस्तान में इससे पहले, तो आर्मी का रोल तो नकारा नहीं जा सकता।
देखिए, पहली बात तो मैं प्रीति एक चीज़ कहना चाहता हूँ from security point of view कि एक भारत के लिए बहुत अच्छी, हम सब के लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी है कि आज से सात साल पहले अगर कोई लीडर किसी फॉरेन पावर को अक्यूज़ करता तो वो भारत को अक्यूज़ करता, वो हर प्लेटफॉर्म पे भारत का नाम लेता। वो कितनी बड़ी बात है कि कोई भी प्लेटफॉर्म पे आज अमेरिका का नाम ले रहे हैं और वो उनको बेनिफिट कर रहा है। इसका मतलब जो एक भारत के खिलाफ जो जो उनकी पूरी वो एक रहती थी, मुहिम रहती थी, मैं समझता हूँ जनता में वो बिल्कुल नहीं है। और पाकिस्तान की जनता जो है वो आज मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं ये समझ चुकी है कि भारत जो है वो उनके खिलाफ नहीं है, भारत उनका पड़ोसी है, मित्र है। एक बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है। मतलब आज के दिन जो मैं बहुत दिन से कहता आ रहा हूँ, जब भी मैं फॉरेन कंट्रीज में एग्जीबिशन वगैरह में जाता था, मैं उनके लोगों से मिलता था, मुझे लगता था कि लोगों में भारत के खिलाफ किसी किस्म का कोई वो नहीं है। तो एक तो पहली बात तो ये हमें देख। दूसरा, पाकिस्तान की आर्मी की अब क्या बचा है, अगर आज वोट होनी है और कल अगर फॉरेन, कल अगर जो चीफ ऑफ उनके आर्मी स्टाफ हैं, जो उनके चीफ हैं, उन्होंने पब्लिकली तीन चीज कह दी ना, फॉरेन पॉलिसी हमारे हाथ में है, आपने कैसे आप अमेरिका, कैसे आप रशिया और मतलब कैसे आपने रशिया की साइड ली, उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया ना कि भाई फॉरेन बिल्कुल हमारा कंट्रोल है।
हम्म।
दूसरा, जो चीज पूरा पाकिस्तान और जो चीज हम लोग भी यहाँ बैठे सोच रहे होंगे और वहां हमारे लोग कि भाई Imran Khan वो कर रहे हैं जो वो करते आए हैं। Imran Khan यूथ को अपील कर रहे थे, एजिटेशन की अपील कर रहे थे, इस्लामाबाद को घेरने की अपील कर रहे थे। लोग यहां तक सोच रहे थे कि कहीं असेंबली को ना घेर लें ये लोग और पीटीआई और, और बाकी जो ऑपोजिशन के लोग हैं वो जा ही ना पाए असेंबली के अंदर, ऐसा भी संभव था। लेकिन उन्होंने क्लियर कर दिया कि भाई यहाँ इंटरनल पीस है, तो आर्मी जो है वो देख नहीं रही, आर्मी पीछे से पूरा कंट्रोल किए हुए है।
लेकिन जी।
पाकिस्तान में कोई अराजकता नहीं आएगी, किसी किस्म का आर्मी इनको इनको वो नहीं जाने देगी। एक सरकार चेंज होगी, उस सरकार चेंज में फौज का भी फायदा है, Bajwa साहब का भी फायदा है, नवंबर में उनको शायद एक्सटेंशन मिल जाए या उन्हीं का आदमी चीफ बना दिया जाए। और Imran Khan को भी फायदा है क्योंकि फौज के खिलाफ वो सबसे पहले वही तो आवाज उठाते थे और वो कहेंगे देखो सेना ने वही किया जो मैं बार बार कहता था, और उन्होंने अमेरिका को भी क्लब कर दिया है।
इसी के चलते जनरल दयाल, चर्चा ये चल रही थी जो विवेक काटजू साहब ने भी कहा कि कहीं ना कहीं क्या आर्मी को भड़काने में Imran Khan का फायदा है। इस चर्चा को हम आगे भी करेंगे।
बिल्कुल फायदा है, बिल्कुल फायदा है।
आ, थोड़े से समय की कमी है, मुझे जल्द ही लौटना होगा इस चर्चा के साथ, क्योंकि अब धीरे धीरे जो है मिनट अब करीब आते जा रहे हैं जब अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होगी Imran Khan के खिलाफ पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।